हाई फ्रेंड मेरी चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली भंडारे वाली काले चने की रेसेपी बिना लसून बिना प्याज के एकदम सिंपल तरीके से चलिए ये बला वीडियो आपके साथ शेयर करती हूँ वीडियो पसंद आया तो लाइक शेय बन जायेगा, यहाँ पर मैंने कर लिया है, यह देखी मैंने काले चने को रात को ही भीगो दिया था, भीगोने के बाद इसे मैं तीन सीटी लगा लोगी कुकर में, आपने अगर पहले नई भीगो आया तो आप दो घंटे के लिए भीगो सकते गरम पानी में, यहाँ पर मैंन सा स्वाते कर लेते हम अभी और यहां पर में आदा चमस के करीब मिर्ची मिला दूँगी रेड चिली वन फोर्ट चमस हल्दी और यहां पर स्वादा अनुसार में नमक मिला दूँगी सेंदा नमक जो हम वरत में खाते हैं अच्छे से इने चला देना है और यहां पर जीरा प रिनहें हमें अच्छे से भुनना है हमें जितना आपका मसाला अच्छे से भुने का इतने ही आपका यहां पर चने अच्छे बनेगे इसे हमें भुनने में तीन से 4 मिनिट लग जाएगे बहुती सिंपल तरीके से बना रहे हूं बहुती अच्छे लगते हैं काले चने ये व्रत में खाये जाते हैं ये देखें जो मैंने बॉयल किया था चना उसे एड़ कर दूँगी यहाँ पर मैंने एक कप चना एड़ किया है एड़ करने के बाद इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं मिक्स करने के बाद आपको इसे और दो से तीन मिनिट के करीब पकाना है इसे ताकि अच्छे से फ्लेवर मिल सके ये देखें मैं थोड़ी देर के लिए यहाँ पर ढग दूँगी चलिए यहाँ पर दो मिनिट हो चुके है यह देखे हमारे काले चने कितने अच्छे है यहाँ पर बन रहे है और थोड़ा मैं इसे पका लूँगी एक से दो मिनिट में और पका लूँगी इन्हें इसके बाद हमारे काले चने बिल्कुल भी रड़ी हो जाएगे यह देखे यहाँ पर बन चुके हमारे काले चने बहुती टेस्टी बिना ज्यादा मसालों के भी यह देखे हमारे यहाँ पर सर्फ कर दिया है मैंने बहुती अच्छी बनी है रेसिपी प्लीज अगर यह रेसिपी आपको अच्छी लगे तो मेरी चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूली ऐसी में लाती रहोंगी आपके साथ नई नई वीडियो इन नवरात्र में चलिए मैं मिलती हूँ आपके साथ नई वीडियो में इसी के साथ बाई